हेलो दिया रेस्ट्वेंट तो कोशेंट बोल रहा है कि कंस्ट्रक्शन वर्कर हेलमेट स्लीप एंद फॉल्स वैन ही इस 7.78.4 मीटर एबब दा ग्राउंड ही एर्स दा सांड ओफ दा हेलमेट हेटिंग दा ग्राउंड 4.23 सेकेंड अप्तर इट स्लीप फाइंड दा स्पीड ओफ दा सांड इंए ठीक है स्ट्वेंट तो कोशेंट बोल रहा है कि माल लीजे यहां पे ग्राउंड है और इस ग्राउंड से 78.4 मीटर हाइट पे वर्कर जो वर्क कर रहा है स्ट्वेंड है और उसका जो हेलमेट है वो क्या कर जाता है और ग्राउंड से हीट करता है और हीट करने के बाद यानि करने का मतलब 4.23 सेकेंड का वो टाइमिंग लेता है यह हेलमेट गिरता है फिर आगें साउंड उसका यहां से पढ़िवस होता है औ कि टाइमिंग कितना है और उस टाइमिंग में इस 4.23 को क्या करेंगे माइनस कर देंगे तमको पता चल जाएगा ठीक है इस्पीड आप साउंड इन एयर ठीक है तो देखिए हम लोग को एच की इबन है तो एच इक्वाल टू 78.4 इनिसियल वेलोसिटी 0.0 m per second time हम लोग को find करना है और भी भी find करना है ठीक है जी इबन होता है जी कितना हो जागा 9.8 m per second square तो therefore हम लोग formula लगाते है एस इक्वाल टू यूटी प्लस हाप 80 square ठीक है ठीक है ठीक है पूट करेंगे 78.4 इक्वाल टू हाफ इंटू जी 9.8 इंटू टी स्क्वाइर क्लियर स्टन तो 2 इंटू 78.4 divided by 9.8 equal to t square हो जाए ग्रॉस मल्टिप्लाइ कर दी है तो देन ये कट के कितना आएगा इस तन से स्टन ती स्क्वाइर यानि देर फोर टी इक्वाल टू 4 सेकेंड ठीक है तो टाइम कितना आ गया फोर सेकेंड आ गया तो आब हम लोग आगे निकाल लेते हैं टाइम टेकें बाइ साउंड टू ट्रेवल 78.4 मीटर टीक है तो 4.23 माइनस क्या करेंगे 4 तन वी गेट 4 ठीक है देर फोर स्पीड अपसांड श्पीड अफ्साँंड अस्पीड निकाल यह तन दिस्टेंट तो डिस्टेंट कितना 78.4 और प्राइम कितना स्टेंग आपका जो यहां पे आया अच्छा सोरी यहां पे आ जाएगा 0.23 तो 0.23 तो 0.23 इस दिवाइट कर देंगे then we get 340.87 meter per second ते कर देंगे